राष्ट्रपति चुनाव के लिए बीजेपी ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। दिल्ली में पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नड्डा ने कहा कि Draupadi Murmu को सर्वसम्मति से राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाने का फैसला लिया गया है। अब इसके बाद आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें बधाई दी है और अब Draupadi Murmu की सुरक्षा जो है वो जेड प्लस कर दी गई है। इसके बाद वो भगवान के मंदिर में दर्शन करने के लिए भी पहुँची हैं और इसके बाद बीजेपी की अगर बात कर ले तो बीजेपी और उनकी सहयोगी पार्टियों को मिलकर बहुमत से कुछ कम वोट है, लेकिन Draupadi Murmu के नाम पर कई और पार्टियों को समर्थन मिल सकता है और ये कहा जा रहा है कि Draupadi Murmu ही अगली राष्ट्रपति बन सकती हैं। हालाँकि अगर बात करें तो ओडिशा की रहने वाली हैं, मूल रूप से निवासी, और उन्होंने नवीन पटनायक ने भी उन्हें अपना समर्थन दे दिया है। तो NDA की तरफ से राष्ट्रपति उम्मीदवार Draupadi Murmu बनी है और इसके बाद से प्रधानमंत्री ने भी उन्हें बधाई दी और सुरक्षा जो है उनकी बढ़ा दी गई है। तो NDA में राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी का ऐलान हो गया है, उम्मीदवार का ऐलान हो गया है और Draupadi Murmu को NDA ने अपना उम्मीदवार चुना है, जिसके बाद से वो मंदिर में दर्शन करने के लिए भी पहुँची हैं, सुरक्षा भी उनकी बढ़ा दी गई है। और ऐसे में अगर बात करें तो लगभग ये माना जा रहा है कि राष्ट्रपति Draupadi Murmu ही बनने वाली हैं। कई अलग-अलग पार्टियों की तरफ से भी उन्हें समर्थन है।
रूप में कोई पूर्व से ढूंढना चाहिए, भारत के पूर्वी क्षेत्र से ढूंढना चाहिए और हो सके और हमारा प्रयास हो महिला को हमको स्थान देना चाहिए। और आज तक कोई आदिवासी ट्राइबल प्रत्याशी राष्ट्रपति के रूप में नहीं आया है, इसलिए हमें ट्राइबल पर और पहली बार कोई ट्राइबल को भारतीय NDA की तरफ से हम कैंडिडेट बना सकेंगे, ऐसा संसदीय बोर्ड, पार्लियामेंट्री बोर्ड का मत था। और इसलिए श्रीमती Draupadi Murmu इनको राष्ट्रपति का प्रत्याशी घोषित किया गया है।